बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं साथियों आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, आप सब की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज साथियों हम भारतीय राज व्यवस्था यानी Indian Polity की एक बहुत ही महत्वपूर्ण श्रृंखला प्रारंभ करने वाले हैं। इसमें सबसे पहले हम जानकारी लेंगे कि हम इस श्रृंखला के तहत क्या-क्या जानकारी लेंगे या क्या-क्या पढ़ेंगे, जिसमें साथियों भारत के संविधान से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको दी जाएगी, चाहे उसमें नागरिकता हो या फिर आपके मौलिक अधिकार हो, नीति निर्देशक तत्व हो, जिसमें मूल अधिकार और मूल कर्तव्य है, इनसे संबंधित संपूर्ण आपको जानकारी मिलेगी। साथ ही दोस्तों राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व है इनके बारे में भी हम जानकारी लेंगे और इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। संघ की कार्यपालिका है उसके बारे में भी हम कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। केंद्रीय व्यवस्थापिका के बारे में जानकारी लेंगे साथियों। उसके बाद में राज्य की जो कार्यपालिका होती है उससे संबंधित भी हम कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे और पीडीएफ आपको मिल जाएगी। राज्य की जो व्यवस्थापिका होती है उसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम लेंगे। न्यायपालिका के बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण है। संघवाद एवं केंद्र राज्य के मध्य जो संबंध होते हैं उनके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम लेने वाले हैं। आपातकाल जो लगाया जाता है या फिर आपात उपबंध जो है महत्वपूर्ण, उनसे संबंधित जानकारी लेंगे साथियों। लोक सेवाएं और अधिकरण और राजभाषा से संबंधित भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हम लेंगे इस वीडियो श्रृंखला के बाद। उसके बाद में साथियों यहाँ पर आप देखेंगे संघ राज्य क्षेत्र अनुसूचित जाति और जनजातियों के जो प्रमुख क्षेत्र है और उनमें प्रशासन से संबंधित और कुछ वर्गों के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं उससे संबंधित जानकारी लेंगे साथियों। स्थानीय स्वशासन के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। निर्वाचन आयोग के बारे में यानी निर्वाचन प्रणाली और दलीय व्यवस्था के बारे में भी आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है इस श्रृंखला के अंतर्गत। कुछ राज्यों के लिए जो विशेष प्रावधान किए गए हैं यानी कुछ राज्यों के लिए जो विशेष प्रावधान किए गए हैं, कौन-कौन से राज्य हैं उनसे संबंधित संपूर्ण जानकारी लेंगे साथियों। संवैधानिक और गैर संवैधानिक संस्थाएं कौन-कौन सी है भारत के अंदर और उनका उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है वो जानकारी लेंगे। संविधान में संशोधन की क्या प्रक्रिया है, किस प्रकार संविधान में संशोधन होता है वो जानकारी लेंगे। संवैधानिक जागरूकता के बारे में भी संपूर्ण जानकारी हम लेने वाले हैं। तो साथियों ये वीडियो श्रृंखला आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी वाली रहेगी और ये श्रृंखला कंप्लीट करने के बाद मैं आपको पूर्ण दावे के साथ कह सकता हूं, अगर आपने इस स्टडी मटेरियल को जो मैं आपको देने वाला हूं अगर अच्छे से पढ़ लिया, नोट्स बना लिया, और अगर कोई नोट्स नहीं बनाना चाहता तो उनको मैं ये जो पीडीएफ जैसी है वैसी की वैसी आपको पीडीएफ दे दूंगा, उससे भी आप रिवीजन कर लेना। क्योंकि साथियों जब एग्ज़ाम में आप बैठेंगे तो ये जब तक आप इसका रिवीजन अच्छे से नहीं करेंगे तब तक किसी भी एग्ज़ाम में सफलता प्राप्त करना बहुत ही मुश्किल है। उसके बाद में साथियों संवैधानिक जागरूकता के अंतर्गत हम सुशासन, ई गवर्नेंस, मोबाइल गवर्नेंस क्या है, इससे संबंधित जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी हम लेंगे इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे तो पॉलिटी और जो कॉन्स्टिट्यूशन है इससे संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले साथियों मैं आपको ये तो जानकारी दे दी कि इस वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। अब साथियों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये पीडीएफ आपको कहाँ से मिलेगी, कैसे डाउनलोड करेंगे और इसका क्या सिस्टम रहेगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको हमारे जो Telegram Channel है उसको ज्वाइन करना होगा, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करनी है और पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, अच्छे से रिवीजन करना है ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। क्योंकि साथियों एग्ज़ाम में अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं और आपके सिलेबस में अगर indian polity है तो ये वीडियो श्रृंखला आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगी, यानी रामबाण सिद्ध होगी ये वीडियो श्रृंखला। और इस वीडियो श्रृंखला के तहत हम आपके सिलेबस को जो indian polity का है खासकर, चाहे वो किसी भी लेवल का एग्ज़ाम क्यों न हो, ये कंप्लीट पैकेज रहेगा आपके लिए। क्योंकि इसमें हमने जो बेस बनाया है वो एनसीईआरटी कक्षा छः से लेकर बारह तक का सार आपको इसमें मिलेगा। उसके साथ ही दोस्तों मार्केट की सबसे भरोसेमंद गाइड, चाहे वो एम लक्ष्मीकांत हो या फिर डी डी बसु जो दुर्गादास बसु की पुस्तक है, वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। एनसीईआरटी सार महेश कुमार वर्णवाल की भी मानते हैं, लेकिन हम इन सभी पुस्तकों का सार देंगे। और साथ ही दोस्तों जो संभावित क्वेश्चन एग्जाम में आने वाले हैं आने वाले समय में, वो आपको यहाँ पर इसमें जानकारी मिलने वाली है। और बाकी साथियों indian polity अगर आप भारत में रहते हो तो कम से कम भारत के संविधान के बारे में तो आपको पता होना चाहिए, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले हो या फिर तैयारी नहीं करने वाले हो। तैयारी करना एक अलग मुद्दा है, वो आप समझ सकते हो, लेकिन जो किसी एग्ज़ाम की तैयारी नहीं करते हैं, सिर्फ खेती-बाड़ी का काम करते हैं या फिर कुछ और अपनी मजदूरी करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो उन्हें भी भारतीय संविधान के बारे में जानकारी होनी चाहिए।
क्योंकि जब हमें संविधान के बारे में जानकारी नहीं होगी तो हमारे जो मूल अधिकार हमें संविधान के द्वारा प्रदान किए गए हैं उनका हम सही तरीके से सदुपयोग नहीं कर सकते। और अगर हमारे मूल अधिकार का उल्लंघन होता है तो हमें अगर पता ही नहीं होगा कि हमारे मूल अधिकार कौन-कौन से हैं तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। इसलिए साथियों, आपको कम से कम अगर किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी नहीं कर रहे हैं तब भी आपको भारतीय संविधान के बारे में तो जानकारी होनी चाहिए कि हमारे मूल अधिकार कौन से हैं, मूल कर्तव्य क्या है हमारे, और इस प्रकार की जानकारी आपको होनी चाहिए। तो ये सारी जानकारी साथियों आपको मैं इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत देने वाला हूँ। सबसे पहले साथियों इसमें हम जो आप देख पा रहे हो, चाहे अस्थायी कार्यपालिका हो या फिर स्थायी कार्यपालिका हो, उससे संबंधित संपूर्ण जानकारी देंगे। और साथ ही दोस्तों हम ऐसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद जो बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं उनसे संबंधित भी आपको संपूर्ण जानकारी हम देने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले साथियों शुरू कर लेते हैं कि इसमें सबसे पहले डिटेल में हम कौन-कौन सी चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। क्योंकि साथियों अगर आप पॉलिटी अगर आपके सिलेबस में है तो आपको पता होना चाहिए कि हमें हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग कितना पढ़ना है और कितनी तैयारी करनी है। क्योंकि साथियों अगर आप पॉलिटी को सही तरीके से देखेंगे तो वैसे तो एक पुस्तक मानते हैं अभी कि एम लक्ष्मीकांत पढ़ लिया तब भी वो अपने आप में पर्याप्त है, लेकिन साथियों अगर ऐसा ही होता तो एम लक्ष्मीकांत आप आराम से पूरी पुस्तक को पढ़ करके किसी भी एग्जाम में सफलता प्राप्त कर लेते, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ऐसा क्यों नहीं है साथियों, वो मैं आपको जानकारी आगे आने वाले समय में दूंगा। और साथ ही दोस्तों आपको कुछ ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी जो आपको उस पुस्तक में भी नहीं मिलेगी और वो जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। अब आप कहेंगे ऐसी कौन सी जानकारी है जो उस पुस्तक में नहीं है और आप देने वाले हो, तो उसके लिए साथियों आप शांति बनाकर रखिए, अच्छे से पढ़िए। आप जैसे जैसे ये क्लासें कंप्लीट करेंगे, रिवीजन करेंगे जो हम स्टडी मटेरियल दे रहे हैं उसका, तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो हमारा स्टडी मटेरियल है वो कितना महत्वपूर्ण है आप सभी के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं भारतीय राज व्यवस्था। और भारतीय राज व्यवस्था में हम कौन-कौन से टॉपिक को किस प्रकार से पढ़ेंगे।
वो जानकारी मैं आपको दे देता हूं। सबसे पहले साथियों, इंडियन पॉलिटी यानी भारतीय राज व्यवस्था अगर आपके सिलेबस में है, किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो उसमें हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं। तो संवैधानिक विकास के अंतर्गत सबसे पहले हम पढ़ेंगे साथियों 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है। अब साथियों जो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। ये नंबर एक पे आपका 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट है। उसके बाद में साथियों नंबर दो की जब बात आती है तो यहाँ पर दो नंबर में सत्रह सौ चौरासी का जो पिट्स इंडिया एक्ट है इसके बारे में भी हम क्या करने वाले हैं, कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। 1813 का चार्टर एक्ट है साथियों, इसके बारे में भी हम कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। 1833 का जो चार्टर एक्ट है इसके बारे में भी आपको उतनी जानकारी दी जाएगी जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। 1853 का चार्टर अधिनियम, इसके बारे में भी हम क्या करेंगे साथियों, कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। 1858 का जो भारतीय शासन अधिनियम है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और वैसे देखा जाए तो साथियों ये जो चार्टर एक्ट जितने भी आए थे उन की श्रेणी में ये जो अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट आया था वो इस श्रृंखला का सबसे अंतिम चार्टर एक्ट था, क्योंकि साथियों सत्रह सौ सत्तावन के अंदर क्या होता है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्रांति होती है आपके यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन में। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है काफ़ी महत्वपूर्ण क्रांति है साथियों। इससे संबंधित भी एग्जाम में क्या है, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित भी हम जानकारी लेंगे साथियों। और ये क्रांति इतनी महत्वपूर्ण थी कि यहाँ तक जो आप देखेंगे तो इनमें सिर्फ और सिर्फ क्या लिखा है साथियों, चार्टर एक्ट या फिर इस प्रकार का यहाँ पर लिखा हुआ है। लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हो अठारह सौ सत्तावन की एक बहुत ही महत्वपूर्ण महान क्रांति होती है। उसके बाद यहाँ पर क्या होता है साथियों, अंग्रेजों ने भारत का नाम शामिल कर लिया, यानी भारतीय शासन अधिनियम नाम जोड़ दिया जाता है। तो अठारह सौ अट्ठावन से ये श्रृंखला है वो शुरू होती है नए सिस्टम के आधार पर। उसके बाद आप देखेंगे साथियों तो भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ का काफी महत्वपूर्ण है साथियों। अठारह सौ बानवे का जो भारतीय परिषद अधिनियम है इसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। अब मार्ले मिंटो सुधार किसे कहते हैं साथियों, ये है आपका उन्नीस सौ नौ का जो भारतीय परिषद अधिनियम है, इसको हम क्या कहते हैं, मार्ले मिंटो सुधार कहते हैं। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस जिसे मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है, ये एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसके बारे में भी हम क्या करेंगे साथियों, जानकारी लेंगे।
आगे चलते हैं तो आती है नेहरू रिपोर्ट। अब साथियों नेहरू रिपोर्ट 1928 की एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिपोर्ट है। इसके बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे हम, ताकि अगर नेहरू रिपोर्ट से संबंधित या मार्ले मिंटो सुधार से संबंधित या आपके मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट के अनुसार कोई भी क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। उसके बाद में साथियों भारतीय संविधान में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका रही है 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम है इसकी, तो इससे संबंधित भी महत्वपूर्ण जानकारी हम लेंगे जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है उसको हम शामिल करेंगे। कैबिनेट मिशन जो कि 1946 की एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है, इसके बारे में जानकारी लेंगे। और अंत में साथियों आपको पता है जो स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस है, इसके बारे में भी हम क्या करेंगे साथियों, जानकारी लेंगे। आशा करता हूं साथियों ये जितनी भी जानकारी मैंने आपको दी है आपके संवैधानिक विकास के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो जानकारी आपने ले ली होगी। अब साथियों आपको पता चल गया होगा कि ये जो श्रृंखला है वो आपके लिए कितनी महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। आगे बढ़ते हैं तो भारतीय संविधान जिसमें साथियों प्रस्तावना एवं विशेषताएं, इसके बारे में जानकारी लेंगे। भारतीय संविधान की प्रस्तावना, भारतीय जो संविधान है उसकी विशेषताएं देखेंगे और संविधान की विशेषताओं से संबंधित जो महत्वपूर्ण सिद्धांत है इसके बारे में भी हम क्या करेंगे साथियों, एक छोटा सा परिचय लेंगे और जानकारी लेंगे। उसके बाद साथियों संघीय क्षेत्र एवं राज्यों का जो पुनर्गठन है इसके बारे में भी हम जानकारी लेने वाले हैं। भारत राज्यों का संघ, इसके बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे क्योंकि एग्जाम में जो राज्यों का पुनर्गठन वगैरह है इससे संबंधित क्वेश्चन कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। नए राज्यों की स्थापना किस प्रकार की जाती है, नए जो राज्य बनाए जाते हैं नए, वो किस प्रकार बनाए जाते हैं, क्या प्रोसेस होता है, क्या प्रक्रिया होती है, और अगर हम कोई भी नया राज्य बनाते हैं तो उसके लिए हमारे पास में क्या है, संविधान में किस अनुच्छेद के तहत हमें संशोधन करना पड़ता है या फिर क्या प्रक्रिया रहती है, वो जानकारी लेंगे। नए राज्यों की स्थापना के बाद हम देखेंगे साथियों राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो कि 1956, इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। अब साथियों आशा करता हूँ ये जो टॉपिक आपने यहाँ पर देखे, जिसमें सबसे पहले हम संविधान की विशेषताओं से संबंधित जो सिद्धांत है इसके बारे में, फिर राज्यों का जो आप यहाँ पर देखेंगे स्थापना के बाद में सबसे ज़्यादा जो पुनर्गठन अधिनियम है 1956 वाला, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए साथियों राज्य पुनर्गठन अधिनियम से संबंधित भी अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपका गलत नहीं होगा, ये मैं आपको वादे के साथ कह सकता हूं, क्योंकि साथियों ये जो वीडियो श्रृंखला बनाई जा रही है ये आपके सिलेबस को देखते हुए ही बनाई जा रही है। आगे चलेंगे साथियों तो हम जानकारी लेंगे नागरिकता से संबंधित। अब साथियों नागरिकता का अर्थ समझेंगे हम कि नागरिकता कितने प्रकार की होती है। उसके बाद नागरिकता अधिनियम, जो भारतीय नागरिकता अधिनियम है 1955, इसके बारे में जानकारी लेंगे साथियों। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2015 के बारे में भी जानकारी लेंगे। प्रवासी भारतीय दिवस 2019, इसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। यानी साथियों 100 बातों की एक ही बात है, नागरिकता से संबंधित आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा अगर आपने हमारी वीडियो श्रृंखला देख ली और रिवीजन कर लिया तो। उसके बाद में साथियों मूल अधिकार एवं कर्तव्य जो है इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे, जिसमें सबसे पहले हम मूल अधिकार देखेंगे। मूल अधिकारों का जो वर्गीकरण है साथियों उसके बारे में जानकारी लेंगे। मूल कर्तव्य के बारे में जानकारी लेंगे। यानी साथियों आपका यहाँ पर मूल अधिकार है और इसका जो वर्गीकरण है इसके बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे। और मूल कर्तव्य जो आपके है काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके लिए साथियों आपको क्या करना होगा, हमारी पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन करना होगा, तब जाकर के आप इनको अच्छे से कवर कर पाएंगे। राज्य के नीति निर्देशक तत्व जब देखेंगे साथियों तो इसमें आपको पढ़ने के लिए बहुत सारी जानकारी मिलेगी जो पीडीएफ हम देंगे उसमें। बाकी वीडियो में भी आपको काफ़ी सारी जानकारी मिल जाएगी और पीडीएफ के अंदर कुछ ऐसी जानकारी और एमसीक्यूज भी मिल जाएंगे आपको जो इस पीडीएफ में या जो पीपीटी अभी जो बन रही है इसमें नहीं है, लेकिन आपको मिल जाएगी जब आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे उस समय। तो इसमें साथियों राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत सबसे पहले हम देखेंगे नीति निर्देशक तत्वों का अर्थ समझेंगे, इनका स्वरूप समझेंगे। प्रमुख जो नीति निर्देशक तत्व है इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। मौलिक अधिकार व नीति निर्देशक तत्वों में क्या संबंध है इसके बारे में जानकारी लेंगे। उसके बाद साथियों हम देखेंगे यहाँ पर संघ की कार्यपालिका। अब साथियों संघ की कार्यपालिका के अंतर्गत सबसे पहले हम कवर करेंगे संघ की कार्यपालिका और कार्यपालिका के प्रकार। उसके बाद साथियों भारत की संघीय कार्यपालिका के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। इनका चुनाव कैसे होता है, इनका पद, ये कितने समय तक अपने पद पर बने रह सकते हैं वो जानकारी लेंगे। इनको अपने पद से हटाने की क्या प्रक्रिया होगी या राष्ट्रपति को अपने पद से किस प्रकार हटाया जाता है वो जानकारी लेंगे। उसका उल्लेख भारतीय संविधान के कौन से भाग में है, किस अनुच्छेद में है, वो जानकारी लेंगे। उसके बाद में साथियों प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद, इनसे संबंधित जुड़े हुए जितने भी अनुच्छेद है और जिस भाग में इनका उल्लेख मिलता है वो जानकारी लेंगे। उप प्रधानमंत्री के बारे में जानकारी लेंगे साथियों और महान्यायवादी के बारे में भी हम क्या करेंगे, एक जानकारी ले लेंगे ताकि हमारे को एग्जाम में फायदा मिल जाए। केंद्रीय व्यवस्थापिका के अंतर्गत साथियों संसद की संरचना पढ़ेंगे और राज्यसभा और लोकसभा के बारे में जानकारी लेंगे। संसदीय कार्यवाही के जो साधन होते हैं, कौन-कौन से महत्वपूर्ण साधन हैं, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। राज्य की बात करते हैं तो आएगी यहाँ पर राज्य की कार्यपालिका। जब राज्य की कार्यपालिका हम पढ़ेंगे तो उसमें हम राज्यपाल को भी कवर करेंगे और केंद्र में तो आपने देखा राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति थे और यहाँ पर हम राज्यपाल को और राज्यपाल की तुलना हम राष्ट्रपति से करके और इनके जो महत्वपूर्ण अधिकार है, इनके जो विशेष अधिकार है, उनके बारे में भी हम जानकारी लेने वाले हैं। उसके बाद साथियों मुख्यमंत्री के बारे में जानकारी लेंगे, मंत्रिपरिषद के बारे में और राज्य महाधिवक्ता, इसके बारे में भी हम क्या करेंगे, जानकारी लेंगे ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन छूट न पाए। राज्य व्यवस्थापिका के अंतर्गत साथियों आप यहाँ पर देखेंगे विधान परिषद और विधानसभा की संरचना, संसद एवं राज्य विधान मंडल की तुलना करेंगे साथियों और इन तुलना के अंतर्गत आप बहुत सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। अब चलते हैं आगे न्यायपालिका की तरफ। न्यायपालिका हमारे जीवन को अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा व्यवस्थित करने में न्यायपालिका की सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। कैसे रहती है वो जानकारी मैं आपको आगे दूंगा, लेकिन हम सबसे पहले देख लेते हैं कि न्यायपालिका के अंतर्गत हम कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखिए उच्चतम न्यायालय, इसके बारे में जानकारी लेंगे। उच्चतम न्यायालय का गठन किस प्रकार होता है, न्यायाधीशों को हटाने की क्या प्रक्रिया होगी और उच्चतम न्यायालय के क्या क्षेत्राधिकार है, इसके बारे में जानकारी लेंगे साथियों। न्यायिक सुधार आयोग, उच्च न्यायालय, न्यायाधीशों की नियुक्तियां और उसके बाद साथियों उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार, अधीनस्थ न्यायालय, लोक अदालत, सामाजिक न्यायपीठ, इसके बारे में जानकारी लेंगे। यानी साथियों आप यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जो ये आप यहाँ पर देख रहे हो उच्चतम न्यायालय और इसका गठन, प्रक्रिया और इनके जो विशेषाधिकार है और न्यायिक सुधार है आयोग है, इससे संबंधित जो संपूर्ण जानकारी आपको होनी चाहिए, जो किससे संबंधित, खासकर आपकी न्यायपालिका से संबंधित, तो वो जानकारी आपको पूरी कंप्लीट मिल जाएगी इस वीडियो श्रृंखला में।
और ये आप एक बार अच्छे से कवर अगर कर लिया तो मुझे नहीं लगता कि आपको कहीं से अलग कुछ पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि ये आपके लिए पर्याप्त है अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया तो। अब साथियों आगे हम जानकारी लेते हैं कि इस वीडियो श्रृंखला में आप संघवाद एवं केंद्र राज्य संबंध के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे या कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे। सबसे पहले साथियों हम इसमें देखेंगे भारतीय संघवाद। भारतीय संघवाद के बाद में संघात्मक लक्षण को पढ़ेंगे साथियों अच्छे से, एकात्मक लक्षण के बारे में, केंद्र राज्य संबंध के बारे में भी जानकारी लेंगे। केंद्र राज्य संबंधी प्रमुख आयोग और जो समितियां बनी हुई है उनसे संबंधित भी हम जानकारी लेंगे, ताकि समितियां और आयोग से संबंधित बनने वाला क्वेश्चन आपका गलत ना हो। कभी-कभी आपातकाल से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और आपातकाल से संबंधित अगर क्वेश्चन नहीं भी पूछा जाए तब भी हमें पता होना चाहिए कि आपातकाल लगने की स्थिति में हमारे कौन-कौन से मूल अधिकार है जो कि स्वतः ही क्या हो जाते हैं, निरस्त हो जाते हैं या फिर हट जाते हैं। और कुछ ऐसे मूल अधिकार होते हैं जो विदेशियों को भी प्राप्त होते हैं और हमारे जो देश के नागरिक हैं उन्हें भी प्राप्त होते हैं। कुछ ऐसे मूल अधिकार होते हैं जो आपातकाल लगने की स्थिति में क्या होते हैं, निरस्त हो जाते हैं। तो वो कौन-कौन से मूल अधिकार है उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दूंगा। संविधान में आपात उपबंध, जिसमें साथियों राष्ट्रीय आपात से संबंधित आपके अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत पढ़ेंगे और ये जानकारी लेंगे कि देश आज़ाद होने के बाद से लेकर अब तक और संविधान लागू होने के बाद अब तक राष्ट्रीय आपातकाल कब कब लगाया गया है, किन परिस्थितियों में लगाया गया था, उसका क्या प्रभाव रहा, वो पूरी जानकारी लेंगे। कितने समय तक रहा लगा, वो पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। उसके बाद साथियों हम पढ़ेंगे राष्ट्रपति शासन के बारे में, जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अंतर्गत लगाया जाता है। तो इसका दुरुपयोग किस प्रकार हुआ है राष्ट्रपति शासन का, कौन-कौन सी सरकार में सबसे ज़्यादा इसका दुरुपयोग हुआ है, वो जानकारी लेंगे। साथ ही दोस्तों हम देखेंगे कि राष्ट्रपति शासन का उपयोग सबसे ज़्यादा बार किस राज्य में किया गया है, वो जानकारी लेंगे। पहली बार कब लगाया गया था और अभी वर्तमान समय में या फिर अंतिम बार जो अभी ये क्लासें चल रही है उसके अंतर्गत किस राज्य में लगा है। बाकी ये करंट अफेयर के साथ में आपको अपडेट रहना होगा। क्या वित्तीय आपातकाल अब तक लगा है उसके बारे में जानकारी लेंगे। लगा है तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है देश की अर्थव्यवस्था पर, वो जानकारी लेंगे। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उस देश की छवि कैसी बन जाती है वित्तीय आपातकाल लगने पर, वो जानकारी मैं आपको दे दूंगा। लेकिन उससे संबंधित अनुच्छेद 360 को कभी नहीं भूलना, क्योंकि ये आपका वित्तीय आपात से संबंधित एक महत्वपूर्ण अनुच्छेद है। लोक सेवाएं, अधिकरण एवं राजभाषा। अब साथियों आगे हम देखेंगे तो लोक सेवाओं का इतिहास सबसे पहले देखेंगे, उसके बाद हम सिविल सेवा संबंधी संवैधानिक जो प्रावधान किए गए हैं इसके बारे में जानकारी लेंगे। संघ लोक सेवा आयोग से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे साथियों। राज्य लोक सेवा आयोग से संबंधित जानकारी लेंगे। प्रशासनिक सुधार से संबंधित प्रमुख जो समितियां हैं इससे संबंधित भी हम जानकारी लेने वाले हैं। उसके बाद साथियों बात आती है केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण के बारे में जानकारी लेंगे। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण क्या है इसके बारे में जानकारी लेंगे। राजभाषा के बारे में जानकारी लेंगे साथियों, और शास्त्रीय भाषाएं क्या होती है इनसे संबंधित आपको संपूर्ण जानकारी दी जाएगी इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत। और पीडीएफ आपको रिवीजन के लिए मिल जाएगी। और पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद अगर हो सके तो अपने दूसरे भाई बहन जो किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उन तक ज़रूर पहुंचा देना। उसके बाद साथियों जब आगे बढ़ते हैं तो संघ राज्य क्षेत्र, अनुसूचित जाति एवं जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन, इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। उसके बाद साथियों संघ राज्य क्षेत्र संवैधानिक स्थिति के बारे में जानकारी लेंगे। संघीय विधायिका में संघ राज्य क्षेत्रों की स्थिति क्या है इसके बारे में जानकारी लेंगे। जनजातीय क्षेत्रों के लिए जो प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार की है उसके बारे में जानकारी लेंगे। और संविधान में कुछ जो वर्ग है उनके लिए विशेष उपबंध किया गया है या उनके संबंध में कुछ विशेष जो प्रावधान भारतीय संविधान में किए गए हैं उसके बारे में जानकारी लेंगे। अब वो कौन कौन से वर्ग है तो वो आपके यहाँ पर है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए जो विशेष उपबंध किया गया है वो, आंग्ल भारतीय समुदाय क्या है इनसे संबंधित जानकारी लेंगे। अल्पसंख्यकों के लिए क्या है साथियों जो विशेष उपबंध किए गए हैं भारतीय संविधान में उसके बारे में जानकारी लेंगे। पिछड़े वर्गों के लिए जो विशेष उपबंध है उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे साथियों, क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। स्थानीय स्वशासन, जब स्थानीय स्वशासन की बात आती है तो हम सबसे पहले साथियों आपका नंबर एक पे हम पढ़ेंगे स्थानीय स्वशासन से आशय।
इसके बारे में जानकारी लेंगे। भारत में स्थानीय स्वशासन की जो पृष्ठभूमि है वो कब तैयार हुई, कहाँ से तैयार हुई, वो जानकारी लेंगे। पंचायती राज संबंधी जो विभिन्न समितियां बनी है उससे संबंधित जानकारी लेंगे। पंचायती राज से संबंधित जो प्रमुख अनुच्छेद है उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। संवैधानिक विकास से संबंधित जानकारी लेंगे साथियों। ग्राम सभा के बारे में जानकारी लेंगे। ग्राम पंचायत निधि कोष, इससे संबंधित जानकारी लेंगे। क्षेत्रीय जो पंचायत समितियां होती है उसके बारे में जानकारी लेंगे। जिला पंचायत और परिषद से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे साथियों। ई पंचायत क्या होती है, नगरीय स्थानीय शासन, इसके बारे में जानकारी लेंगे। नगर पालिका की महत्वपूर्ण भूमिका अगर रही है तो क्या रही है और नगर पालिका से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। इसके अधिकार और सहकारी समितियां, इनसे संबंधित हम क्या करेंगे, कंप्लीट जानकारी लेने वाले हैं। उसके बाद साथियों हम देखेंगे यहाँ पर निर्वाचन प्रणाली एवं दलीय व्यवस्था। इसके अंतर्गत सबसे पहले हम निर्वाचन प्रणाली को देखेंगे, निर्वाचन आयोग को देखेंगे साथियों, और इससे संबंधित जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद भी पढ़ेंगे। चुनाव सुधार क्यों जरूरी है या फिर चुनाव सुधार किस तरीके से किए जाए, वो भी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। दलीय व्यवस्था के बारे में जानकारी लेंगे। हित समूह और दबाव समूह, इनका क्या महत्वपूर्ण योगदान रहता है राजनीति में, तो उसके बारे में जानकारी लेंगे। कुछ राज्यों के लिए या उन राज्यों से संबंधित जो विशेष प्रावधान किए गए हैं भारतीय संविधान में, उससे संबंधित जानकारी लेंगे। तो जो कुछ राज्य हैं तो उनमें से कौन-कौन से राज्य हैं जिनके लिए हमारे संविधान में विशेष प्रावधान किया गया है, तो इसमें सबसे पहले साथियों हम बात करेंगे आपके महाराष्ट्र और गुजरात की, इन दोनों राज्यों से संबंधित विशेष प्रावधान। उसके बाद में साथियों बात आती है नागालैंड की, तो नागालैंड से संबंधित भी विशेष प्रावधान देखेंगे। और नॉर्थ ईस्ट के ही राज्य हैं आपके असम और मणिपुर, इनसे संबंधित जानकारी लेंगे साथियों। आंध्र प्रदेश से संबंधित कुछ विशेष प्रावधान, सिक्किम से संबंधित विशेष प्रावधान, मिजोरम से संबंधित विशेष प्रावधान, अरुणाचल प्रदेश और गोवा से संबंधित विशेष प्रावधान, कर्नाटक एवं हैदराबाद से संबंधित विशेष प्रावधान। और इनके साथ ही दोस्तों जो सेवन सिस्टर है यानी नॉर्थ ईस्ट के जो राज्य हैं उनकी सीमा कौन-कौन से देशों से लगती है, वो भी जानकारी मैं आपको ज्योग्राफी के अंतर्गत देने वाला हूं। तो आज हम पॉलिटी के अंतर्गत सिर्फ इनसे संबंधित जो जानकारी है वही लेंगे। संवैधानिक एवं गैर संवैधानिक संस्थाएं, इसके अंतर्गत साथियों सबसे पहले बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक इसके बारे में जानकारी लेंगे। इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जो अनुच्छेद हो सकते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। वित्त आयोग के बारे में साथियों आपको जानकारी दी जाएगी। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के बारे में, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग जो आयोग बनाया गया है इसका उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में या किस भाग में है वो जानकारी देंगे साथियों आपको। अंतर्राज्यीय जो परिषद बनी हुई है उसके बारे में जानकारी लेंगे। अंतर्राज्यीय जो जल विवाद अधिकरण बनाया गया है साथियों इसके बारे में जानकारी लेंगे, क्योंकि ये जल विवाद जो समस्या है वो चाहे कावेरी जल नदी विवाद जो है वो ले लो या फिर कोई सा भी ले लो, जितने भी जल विवाद है, चाहे भारत और बांग्लादेश के मध्य तीस्ता नदी का हो या फिर आपके भारत पाकिस्तान के मध्य भी कभी-कभी इस तरह की घटनाएं देखने को मिलती है, वो पूरी जानकारी मैं आपको इस पॉलिटी की वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत आपको देने वाला हूं। उसके बाद थोड़े और आगे चलेंगे तो वहाँ पर हमें योजना आयोग का सामना करना पड़ेगा, यानी योजना आयोग से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। और उसके बाद योजना आयोग के स्थान पर वर्तमान समय में क्या परिवर्तन किया गया है, कब से इसका नाम बदला गया है या फिर जो इसके स्थान पर दूसरी जो संस्था बनाई गई है उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। वेतन आयोग के बारे में जानकारी लेंगे साथियों। राष्ट्रीय विकास परिषद के बारे में, बाल अधिकार संरक्षण आयोग से संबंधित जानकारी लेंगे और उसके बाद साथियों राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में जानकारी लेंगे। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग क्या है इसके बारे में जानकारी लेंगे। केंद्रीय सतर्कता आयोग जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था है तो इसके बारे में जानकारी लेंगे। राष्ट्रीय ज्ञान आयोग इसके बारे में जानकारी लेंगे साथियों। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, भाषाई अल्पसंख्यक आयोग, यानी ये जितनी भी संवैधानिक संस्था हैं है इनसे संबंधित आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद साथियों यहाँ पर है आपके संवैधानिक जो कुछ और प्रक्रियाएं, चाहे वो संविधान में संशोधन की प्रक्रिया हो, चाहे वो संवैधानिक हो या गैर संवैधानिक, उन सभी से संबंधित जानकारी आपको दी जाएगी। तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया के अंतर्गत हम देखेंगे सबसे पहले साथियों मूल अधिकार एवं संविधान में संशोधन। क्या-क्या संविधान संशोधन किया जा सकता है, क्या किसी संविधान में संशोधन करके मूल अधिकार को समाप्त कर दिया जा सकता है या फिर मूल अधिकारों पर लगाम कहाँ तक लगाई जा सकती है, वो आपको मैं जानकारी देने वाला हूँ। उसके बाद में साथियों हम जानकारी लेंगे संविधान के मूल ढांचे की जो प्रमुख विशेषताएं होती है उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे।
उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे संवैधानिक जागरूकता। संवैधानिक जागरूकता के अंतर्गत साथियों सबसे पहले हम देखेंगे सुशासन के बारे में। अब सुशासन के बाद में साथियों आपको यहाँ पर ई गवर्नेंस के बारे में जानकारी मिलेगी। ई गवर्नेंस के बाद में साथियों मोबाइल गवर्नेंस, इसके बारे में भी मैं आपको है जानकारी देने वाला हूँ। उसके बाद साथियों आगे बढ़ेंगे तो आपका सूचना का अधिकार बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसके बारे में जानकारी देंगे साथियों। आपको केंद्रीय सूचना आयोग के बारे में जानकारी लेंगे, संसद बनाम न्यायपालिका के बारे में, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का राजनीतिक दुरुपयोग किस प्रकार किया गया है उसके बारे में जानकारी लेंगे साथियों। संविधान की जो समीक्षा की गई है उसके बारे में जानकारी लेंगे। न्यायिक सक्रियता क्या होती है इसके बारे में, न्यायिक सुधार, मानवाधिकार संबंधी जो मुद्दे हैं उन पर कुछ चर्चा करेंगे और अनिवार्य मतदान, लोकपाल एवं लोकायुक्त के कार्य, इनसे संबंधित भी हम क्या करेंगे, कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। पूरी जानकारी को विशेष रूप से शुरू करने से पहले साथियों मैं आपको थोड़ा सा बेस तैयार करने के लिए ये जानकारी दे रहा हूँ। सबसे पहले तो हम इसी श्रृंखला में या श्रृंखला का ये जो पहला वीडियो है इसमें सबसे पहले ये जानकारी ले ली है हमने कि क्या-क्या टॉपिक हम इसके तहत कवर करने वाले हैं। अब साथियों सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे तो दो शब्द जो कि हमें समझ लेने चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी। तो एक तो साथियों संविधान है और दूसरा है राज व्यवस्था। अब साथियों यहाँ पर इनमें अंतर क्या है, तो संविधान क्या है? संविधान है साथियों आपका सेट ऑफ रूल, यानी साथियों संविधान नियमों का एक संग्रह होता है। जो नियम बनाए गए हैं उन सभी नियमों का संग्रह संविधान होता है, क्योंकि सभी नियम एक ही जगह लिखित रूप में पाए जाते हैं और वो पाए जाते हैं संविधान के अंतर्गत। अब साथियों जैसे भारत का संविधान है तो उसमें भारत के जो नियम है उनका संग्रह मिलेगा, श्रीलंका है या फिर अमेरिका है, आपके ऑस्ट्रेलिया, जापान, जर्मनी, इंग्लैंड, इन सब के बारे में अलग-अलग देशों का संविधान, उनके बारे में क्या है, जो नियम है उनका संग्रह मिलता है उनके संविधान में। और संविधान कितने प्रकार के होते हैं, लिखित और अलिखित संविधान में क्या अंतर होता है वो जानकारी लेंगे साथियों। कठोर संविधान में क्या अंतर है और लचीला संविधान किस देश का है वो भी हम जानकारी लेने वाले हैं। उसके बाद साथियों इसके तहत हम क्या करेंगे, किसी भी देश या राज्य पर शासन किया जाता है किसके माध्यम से साथियों, ये आपके संविधान के माध्यम से किया जाता है। तो वो पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो साथियों, सबसे पहले संविधान एक थ्योरी यानी सिद्धांत है और उसके बाद में संविधान दो प्रकार के हो सकते हैं, जैसा कि मैंने पहले बताया था आपको। एक तो होता है आपका लिखित संविधान और दूसरा होता है अलिखित संविधान। तो लिखित संविधान और अलिखित संविधान में क्या अंतर है साथियों, वो जानकारी हम ले लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले लिखित संविधान का मतलब होता है जहाँ पर संविधान सर्वोच्च होता है, यानी जहाँ पर लिखित संविधान होगा वहाँ पर संविधान से ऊपर कुछ भी नहीं होगा, चाहे वो लोकसभा हो, राज्यसभा हो, प्रधानमंत्री हो, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो या फिर मुख्य न्यायाधीश हो, सुप्रीम कोर्ट हो, कोई भी संस्था संविधान से ऊपर नहीं हो सकती अगर किसी देश का लिखित रूप में संविधान है तो। जिस देश ने अपनाया लिखित संविधान, पहला देश यूएसए था। यूएसए में क्या है साथियों, लिखित संविधान अपनाया गया सबसे पहले। उसके बाद साथियों अलिखित संविधान की जब बात आती है तो यहाँ पर अलिखित संविधान का मतलब होता है जहाँ पर संसद सर्वोच्च होती है। अब साथियों आपको पता चल गया होगा कि जो लिखित संविधान है उसमें क्या है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, वहाँ पर होता है आपका संविधान सर्वोच्च होता है। लिखित संविधान में संविधान क्या होता है साथियों, सर्वोच्च होता है। जबकि अलिखित संविधान में साथियों संविधान न होकर के संसद है वो क्या होती है साथियों, सबसे ऊपर होती है, यानी सर्वोच्च होती है। और साथियों जिस देश में अलिखित संविधान अपनाया गया वो देश था साथियों आपका ब्रिटेन। तो ये साथियों इनसे संबंधित जानकारी है कुछ महत्वपूर्ण। और अब जानकारी लेते हैं सबसे पहले हम, वो है साथियों आपको भारत के बारे में। तो अब बात आती है भारत की, तो भारत का संविधान कैसा है साथियों। सबसे पहले साथियों हम जानकारी लेते हैं कि भारत का संविधान एक लिखित संविधान है। तो अब हमें पता चल गया कि लिखित संविधान होने की वजह से हमारे देश में सर्वोच्च संविधान है, न कि संसद। तो अब अगर आपसे कोई एग्जाम में क्वेश्चन पूछे या फिर इंटरव्यू में पूछ ले आपसे कि लिखित और अलिखित संविधान के बारे में दो शब्द कहिए या फिर इनकी तुलना कीजिए, तो आप मेरे ख्याल से आराम से तुलना कर सकते हो।
इसका मतलब है कि भारत में सबसे ऊपर संविधान है। तो ये जानकारी है साथियों संविधान जो कि लिखित और अलिखित संविधान है उसके बारे में। उसके बाद साथियों थोड़े और आगे बढ़ते हैं तो भारत में लिखित संविधान है, इसका मतलब ये है कि अगर भारत में संसद कोई भी ऐसा कानून बना दे जिस कानून से संविधान का उल्लंघन होता हो या फिर संविधान का उल्लंघन करने वाला कोई कानून हो तो उसको क्या किया जा सकता है, भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट है, उसके द्वारा अवैध घोषित कर दिया जाता है। तो ये जानकारी है साथियों संविधान से संबंधित। अब साथियों आगे जब बढ़ते हैं तो संविधान कठोर और लचीला संविधान, जैसा कि इससे पहले हमने देखा था आपके लिखित संविधान और अलिखित संविधान, उसी प्रकार अब हम जानकारी लेंगे आपके कठोर संविधान और लचीला संविधान। तो कठोर संविधान का मतलब होता है साथियों जिसमें संशोधन करना मुश्किल होता हो उसे हम कठोर संविधान कहेंगे, और जिस संविधान में आसानी से संशोधन किया जा सके उसको हम क्या कहेंगे साथियों, लचीला संविधान कहेंगे। तो लचीला संविधान इसका मतलब है साथियों संशोधन करना इसमें आसान होता है। कठोर संविधान वह संविधान होता है जिसमें संविधान संशोधन की प्रक्रिया या प्रणाली जटिल होती है। ये वे संविधान होते हैं और यदि संवैधानिक कानूनों और सामान्य कानूनों के बीच में कोई अंतर न हो और संवैधानिक जो कानून है उस कानून में मान्यता जो कानूनों की प्रक्रिया से ही संशोधन या फिर परिवर्तन क्या कर सकते हैं, तो साथियों इसमें संविधान को लचीला और सुपरिवर्तनशील कहा जाता है। तो ये साथियों इनसे संबंधित जानकारी थी कि कठोर संविधान क्या होता है, लिखित संविधान और अलिखित संविधान में क्या अंतर है और कठोर और लचीले संविधान में क्या फर्क है, उसके बारे में जानकारी ली। अब समझ लेते हैं कि राज व्यवस्था क्या है, इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं। सबसे पहले आपको रिवीजन करने के लिए जो पीडीएफ मिलेगी, इस पीडीएफ को आप अच्छे से रिवीजन जरूर करते रहना साथियों। तो यहाँ पर सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी के अंतर्गत यानी साथियों राज्य या फिर देश में संविधान को लागू करना या फिर उसका अनुप्रयोग ही राज व्यवस्था कहा जाता है। जिस प्रकार साथियों धन को व्यवस्थित करने के लिए अर्थव्यवस्था होती है, यानी अर्थ को व्यवस्थित करने के लिए अर्थशास्त्र होता है या फिर अर्थव्यवस्था। अब साथियों अर्थशास्त्र और अर्थव्यवस्था में क्या अंतर है वो जानकारी मैं आपको इंडियन इकोनॉमी की क्लास में दूंगा।
और ये पॉलिटी की है तो यहाँ पर हम संविधान से संबंधित संपूर्ण जानकारी लेंगे और राजनीति विज्ञान, राजनीति शास्त्र किसे कहते हैं, राज व्यवस्था क्या है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी लेंगे। यानी राज्य को व्यवस्थित करने के लिए जो कार्य होता है वो राज व्यवस्था के द्वारा किया जाता है। ये साथियों इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी है। अब सबसे पहले स्टेट यानी राज्य क्या होता है, राज्य किन किन से मिलकर बना होता है, राज्य की क्या क्या विशेषताएं होनी चाहिए, वो संपूर्ण जानकारी हम आपको इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत या फिर इन्हीं वीडियो में देंगे। सबसे पहले साथियों स्टेट शब्द जो है, राज्य शब्द, इसको परिभाषित करने वाले जो महान अंकल थे गार्नर, ये गार्नर अंकल ने बताया कि राज्य यानी स्टेट के चार तत्व होते हैं, यानी चार तत्वों का होना बहुत ही आवश्यक है। अगर ये चार तत्व नहीं होते हैं तो क्या है, वो स्टेट नहीं कहलाएगा या फिर राज्य उसको हम नहीं कह सकते। अब चार तत्वों में कौन कौन से आते हैं? सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखेंगे निश्चित भूभाग, जनसंख्या, सरकार और संप्रभुता। यानी साथियों आपके नंबर एक पर आ गया निश्चित भूभाग। अगर निश्चित भूभाग नहीं है तो साथियों आप उस पर क्या है, अपना संविधान नहीं बना सकते, या संविधान के अनुसार एक राज्य के अंदर संविधान तब बनेगा जब वहाँ पर भूभाग हो, यानी भूमि हो। भूमि हो और जनसंख्या ना हो तो उसमें क्या करेंगे साथियों, कुछ भी मतलब की बात नहीं है। इसलिए क्या है, भूमि के साथ साथ उस भूमि के ऊपर रहने वाले मनुष्य भी होने चाहिए, यानी अपनी जनसंख्या भी होनी चाहिए। उसके बाद साथियों जनसंख्या अगर होगी तो वहाँ पर लड़ाई झगड़े होंगे और क्या करेंगे, एक दूसरे से मार काट मचेगी। और मार काट जब मचेगी और या फिर जैसे धीरे धीरे क्या हुआ साथियों, शुरुआत में ज़मीन तो थी, जनसंख्या भी थी, लेकिन जो शक्तिशाली होता था वो दूसरे की ज़मीन को या उसके भूमि को छीन लेता था। तो उसी के तहत यहाँ पर किसका निर्माण हुआ साथियों, सरकार का। यानी सरकार बनाई गई कि सरकार निर्णय लेगी कि भाई ज़मीन किसकी है और इस पे हक किसका है, तो वो जानकारी साथियों सरकार को। अब सरकार भी बन जाए और जनसंख्या भी हो और भूमि भी हो, तीनों चीज़ हो, लेकिन साथियों संप्रभुता ना हो, सरकार कोई भी निर्णय अपनी मर्जी से या अपनी स्वेच्छा से ना दे सके, यानी किसी बाहरी दबाव में आकर के उसे निर्णय देना पड़े, तो वो भी अपने आप में कंप्लीट राज्य या फिर अपना जो स्टेट है वो नहीं कहलाएगा। क्यों नहीं कहलाएगा साथियों, वो मैंने आपको बता दिया कि अगर संप्रभुता नहीं है आपके पास कोई निर्णय लेने की, तो क्या होगा साथियों, कंप्लीट राज्य नहीं कहलाएगा। तो इसलिए साथियों ये चार महत्वपूर्ण अंग होते हैं राज्य के, या फिर चार तत्व होते हैं। तो सबसे पहले हमने देखा साथियों क्या था आपका, निश्चित भूभाग होना चाहिए, भूमि होनी चाहिए। उसके बाद जनसंख्या होनी चाहिए, जनसंख्या के बाद में सरकार, और सरकार के पास संप्रभुता होनी चाहिए। तो क्या आपको समझ में आया है, बता दीजिए एक बार कमेंट करके। अगर आया है तो साथियों मैं आपको बता देता हूं कि निश्चित भूभाग पर जनसंख्या और जनसंख्या पर शासन करने के लिए एक सरकार होनी चाहिए, सरकार के पास में संप्रभुता होनी चाहिए। राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व होता है संप्रभुता। अब साथियों संप्रभुता अगर नहीं है तो वो कंप्लीट राज्य नहीं कहलाएगा। अब जैसे मान लो साथियों यहाँ पर जहाँ मैं अभी आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये एक निश्चित भूमि है और भूमि के ऊपर कोई जगह बनी हुई है जहाँ पर मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। वीडियो रिकॉर्ड तो हो गया, लेकिन वीडियो को देखने के लिए क्या चाहिए, जनसंख्या चाहिए, तो जनसंख्या भी जरूरी है। अब साथियों जनसंख्या के बाद में सरकार का क्या महत्वपूर्ण योगदान होगा कि मैं अगर कोई उल्टी सीधी चीज़ डालूं या देश की एकता और अखंडता को आ, मतलब प्रभावित करने वाली कोई चीज़ गलत डालूं तो सरकार मेरे ऊपर क्या कर सकती है, लगाम लगा सकती है। इसलिए सरकार जरूरी है। और सरकार के बाद साथियों संप्रभुता भी जरूरी होती है। अगर संप्रभुता नहीं होगी तो हम क्या करेंगे साथियों, जिस प्रकार एक कंप्लीट राज्य को राज्य होने के लिए संप्रभुता आवश्यक है, उसी प्रकार साथियों हमारे जीवन में भी संप्रभुता का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान होता है। उसके बाद साथियों राज्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व हमने देख लिया संप्रभुता। तो संप्रभुता का मतलब क्या होता है साथियों, निर्णय लेने की शक्ति, यानी आप कोई भी निर्णय अपने हिसाब से अपनी स्वेच्छा से ले सकते हो। उसके बाद साथियों निर्णय लेने की शक्ति दो प्रकार की होती है, एक होती है आंतरिक संप्रभुता और दूसरी होती है बाह्य संप्रभुता। जैसे मान लो साथियों घर में मम्मी और पापा होते हैं तो पापा जी क्या करते हैं, उनके पास में आंतरिक और बाह्य दोनों संप्रभुताएं होती है। और मम्मी जी के पास में तो साथियों क्या होता है, सिर्फ आंतरिक संप्रभुता होती है, यानी घर की जो देखभाल करनी है या फिर उससे संबंधित वो संप्रभुता होती है। और वैसे तो साथियों अभी नारी सशक्तिकरण के तहत देखा जाए तो नारियों के पास में हर तरह की संप्रभुता है, चाहे वो आंतरिक संप्रभुता हो या फिर बाहरी संप्रभुता हो। उसके बाद में साथियों हम देखेंगे यहाँ पर राज्यों के पास में क्या होती है, आंतरिक संप्रभुता होती है। यानी साथियों भारत के जितने भी राज्य आप यहाँ पर देख पा रहे हो इस मैप में या फिर इसी मैप में, तो ये जितने भी राज्य हैं भारत के, उनके पास आंतरिक संप्रभुता तो है।
अपने राज्य के जो निवासी है उनके लिए कानून बना सकती है राज्य सरकार। लेकिन साथियों ऐसा कोई नियम नहीं बना सकती, ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती जिससे क्या होता है हमारे संविधान की संप्रभुता या फिर हमारे नागरिकों की संप्रभुता, हमारे मूल अधिकार प्रभावित हो। उसके बाद साथियों देश के पास में क्या होता है, आंतरिक और बाह्य संप्रभुता होती है। किसी भी देश, जैसे मान लो अभी हमारा यहाँ पर देखेंगे आप साथियों तो ये है राजस्थान और इधर लगता है पाकिस्तान। तो क्या राजस्थान पाकिस्तान के साथ में कोई भी संधि कर सकता है, कोई समझौता कर सकता है? ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये आंतरिक और बाह्य संप्रभुता के अंतर्गत देखा जाइए तो राजस्थान को बाह्य संप्रभुता नहीं है कि वो पाकिस्तान के साथ में किसी भी प्रकार का संबंध बनाए या फिर कोई भी पड़ोसी देश के साथ कोई भी राज्य डायरेक्ट में क्या नहीं कर सकता, कोई संधि या समझौता नहीं कर सकता। तो ये हो गई आपकी आंतरिक और बाह्य संप्रभुता। पुराने समय में अगर देखा जाए तो साथियों राज्य का मतलब होता है देश, और जबकि प्रांत का मतलब क्या हुआ करता था साथियों, राज्य हुआ करता था। ये साथियों रही आपकी संप्रभुता के बारे में जानकारी। अब साथियों सरकार क्या होती है, सरकार का गठन कैसे होता है और सरकार का महत्व क्या है, ये संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी इसी वीडियो में। सबसे पहले साथियों सरकार यानी गवर्नमेंट, अर्थ देखेंगे इसका, समझेंगे, संगठक प्रकार, इसके बारे में जानकारी लेंगे। सबसे पहले समझेंगे अर्थ है। तो सरकार एक ऐसी संस्था होती है जो अपने नागरिकों के लिए विकास एवं कल्याण के कार्य करे, उसे हम सरकार कहेंगे। सरकार के अंग होते हैं अलग अलग। कौन कौन से अंग होते हैं साथियों, सबसे पहले हम देख लेते हैं। तो ये है आपके विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। ये सरकार के तीन प्रमुख और महत्वपूर्ण अंग होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं साथियों विधायिका के बारे में। तो विधायिका का काम होता है साथियों कानून बनाना। जितने भी कानून बनाए जाते हैं वो विधायिका के द्वारा बनाए जाते हैं। अब आती है बात कार्यपालिका की। तो कार्यपालिका का काम होता है कार्य कानून को लागू करना, यानी जितने भी कार्य होते हैं उन सब कानूनों को लागू करने का कार्य किसका होता है, कार्यपालिका का। और कानून बनाने का कार्य किसका होता है, विधायिका का। अब चलो कानून बन गया, विधायिका ने कानून बना दिया, कार्यपालिका ने उसको लागू कर दिया, लेकिन क्या ये कानून सही बना है?
तो इसकी जांच कौन करेगा? इसकी जांच पड़ताल करने के लिए होती है न्यायपालिका। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि न्यायपालिका अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। तो न्यायपालिका कानून का संरक्षण करता है, ये देखता है कि कोई उसका उल्लंघन तो ना कर रहा हो, किसका? संविधान का। कानून की व्याख्या करना भी न्यायपालिका का ही काम होता है। भारत की न्यायपालिका स्वतंत्र एवं एकीकृत है, यानी न्यायपालिका के कार्य में विधायिका और कार्यपालिका हस्तक्षेप नहीं कर सकती। यानी साथियों, ये जो विधायिका और कार्यपालिका अगर कोई गलत कानून बना लेती है तो ये जबरदस्ती उनको ये नहीं कह सकती न्यायपालिका को कि ये कानून हमने बना दिया वो सही है और इसको आपको मानना होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उसके बाद साथियों, कानून बनाने की सबसे बड़ी संस्था कौन सी है? संसद, यानी इसको हम अंग्रेजों की भाषा में पार्लियामेंट कहते हैं, तो पार्लियामेंट है। उसके बाद में साथियों, संसद जब कानून बनाती है तो वह देश के सभी नागरिकों पर लागू होगा कानून बनाया हुआ। अब ये नागरिक हो सकते हैं कुछ समय के लिए देश के अंदर न रहकर बाहर गए हो मजदूरी करने के लिए, या अपनी जॉब बिजनेस करने के लिए, या कोई पिकनिक में गया, घूमने के लिए गया मान लो, तो क्या होगा, उस पर भी देश के बाहर होते हुए भी कानून लागू होगा। उसके बाद देखते हैं साथियों संसद के अंग। अब संसद के अंग होते हैं आपके लोकसभा और राज्यसभा और राष्ट्रपति। अंग की बात आए तो संसद के तीन अंग हैं, लोकसभा, राष्ट्रपति और राज्यसभा, ये तीनों अंग हो गए। अब साथियों सदन की अगर बात करें तो सदन सिर्फ दो है, एक है आपका लोकसभा, दूसरा है राज्यसभा। लोकसभा को हम निम्न सदन कहते हैं, राज्यसभा को उच्च सदन कहते हैं। और राष्ट्रपति राष्ट्र का नाम मात्र का क्या होता है, प्रमुख होता है। वास्तविक शक्तियां किसके पास होती है? प्रधानमंत्री के पास होती है। उसके बाद साथियों कार्यपालिका को हम देखेंगे तो मंत्री परिषद कार्यपालिका का भाग होता है, जो कि अस्थायी कार्यपालिका होती है मंत्री परिषद। अब आपको पता होना चाहिए, अगर आपसे पूछा जाए कि अस्थायी कार्यपालिका का उदाहरण दीजिए तो आप मंत्री परिषद बता सकते हो, या फिर आपसे पूछ लिया जाए मंत्री परिषद स्थायी कार्यपालिका है या फिर अस्थायी कार्यपालिका है, तो आपको पता होना चाहिए। ब्यूरोक्रेट जो है यानी नौकरशाही, वो है आपके स्थायी कार्यपालिका का भाग। अब जो ब्यूरोक्रेट है या नौकरशाही है उसमें कौन कौन आते हैं भाई, तो वो आपके आते हैं आईएएस अधिकारी, आईपीएस, या फिर जो उस विभाग से जुड़े हुए जितने भी कर्मचारी, चाहे वो छोटे से छोटी रैंक कांस्टेबल या हवलदार ही क्यों ना हो।
वो सभी उसी का भाग होते हैं। सरकार का एक और अंग या कहें एक और स्तंभ कौन सा होता है साथियों, जिसे हम कहते हैं मीडिया। मीडिया संविधान में इसका प्रावधान तो नहीं किया गया है, फिर भी ये सरकार और नागरिकों के मध्य या उनके बीच मध्यस्थता स्थापित करने में एक बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान मीडिया का है। सरकार के दो प्रकार। अब सरकार कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। एक होती है साथियों राजतंत्र और दूसरा होता है आपका लोकतंत्र, डेमोक्रेसी। तो यहाँ पर सबसे पहले राजा का जहाँ पर शासन होता है उसे राजतंत्र कहते हैं। सभी शक्तियाँ अब राजा के पास ही होगी, क्योंकि राजा वहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रमुख, शक्तिशाली और जितने भी कानून बनाने वाली शक्ति है वो सिर्फ और सिर्फ किसके पास है? राजा के पास है। उसके बाद में लोकतंत्र की जब बात करते हैं तो साथियों जनता शासन करती है और जनता का शासन होता है। जनता ही इसमें सर्वोच्च होती है, यानी जनता से ऊपर इसमें कुछ भी नहीं हो सकता। अब देखते हैं लोकतंत्र यानी डेमोक्रेसी की परिभाषा सबसे पहले किसने दी? तो लोकतंत्र की परिभाषा सबसे पहले साथियों इब्राहिम लिंकन ने दी थी। और इन्होंने क्या कहा था? By the people, for the people, of the people, यानी साथियों जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए किया गया शासन ही लोकतंत्र कहलाता है। ये इब्राहिम लिंकन जो थे उन्होंने ये परिभाषा दी थी लोकतंत्र की सबसे पहले। अब साथियों कमेंट बॉक्स में आप बताइए इब्राहिम लिंकन कहाँ के निवासी थे, यानी मूल निवासी थे। अब साथियों ये जानकारी आपको आगे मिल जाएगी, कहाँ के थे, क्या थे, वो पूरी जानकारी देंगे। और हम ये भी बताएंगे आपको कि इन्होंने किस जगह पर और कहाँ जाते हुए ये परिभाषा दी थी। लोकतंत्र में जनता सबसे पहले बनाती है संविधान, और संविधान उसके बाद क्या करता है साथियों, संविधान के अनुसार ही सरकार बनाई जाती है उसी संविधान के अकॉर्डिंग, और यही सरकार जनता पर शासन करती है। और लोकतंत्र साथियों इसके बारे में हमने जानकारी ली है, और जनता किस प्रकार सरकार बनाती है और सरकार किस प्रकार जनता पर क्या है राज करती है या फिर जनता पर शासन करती है, किस प्रकार से वो व्यवस्था बनाए रखती है, वो सारी जानकारी आपको इसमें मिल जाएगी।
राजतंत्र में रहने वाले लोगों को प्रजा कहा जाता है, राजा और प्रजा। लेकिन लोकतंत्र में रहने वाले लोगों को हम प्रजा नहीं कहेंगे, उन्हें हम कहेंगे नागरिक। और प्रजा को क्या है, कर्तव्य तो मिलते हैं लेकिन अधिकार यानी राइट्स नहीं मिलते हैं, या इनके पास में राइट्स नहीं होते। ये कर्तव्य भी राजा का कहना मानना ही होता है, या फिर राजतंत्र के बारे में ये एक महत्वपूर्ण जानकारी थी आप सभी के लिए। अब साथियों लोकतंत्र यानी डेमोक्रेसी दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, यानी एक तो जनता हो गई और एक हो गया साथियों जनता पर रूल करने का जो सिस्टम हमारे संविधान में बनाया गया है वो। अब साथियों लोकतंत्र दो प्रकार का होता है और इसमें सबसे पहले मतदान यानी वोट का मतलब क्या होता है, अपनी संप्रभुता को किसी को दान कर देना पाँच साल के लिए। अगर सरकार बीच में नहीं गिरती है तो पाँच साल के लिए हमने अपनी संप्रभुता को क्या कर दिया है, दान कर दिया है। तो साथियों प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में देखेंगे तो जनता जब अपना शासन खुद चलाए, जैसे कि ग्राम सभा, उसके बाद में जब जनता अपना शासन खुद नहीं चला करके क्या करती है, अपने प्रतिनिधियों के माध्यम से चलाए, जैसे कि लोकसभा चुनाव, विधानसभा चुनाव में एमपी, एमएलए इत्यादि शामिल होते हैं। तो ये जानकारी थी इनसे संबंधित। अब साथियों लोकतंत्र में शासन प्रणाली के प्रकार कितने प्रकार होते हैं लोकतंत्र में शासन प्रणाली के। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखेंगे अध्यक्षीय प्रणाली। अध्यक्षीय प्रणाली के बाद में साथियों हम यहाँ पर देखेंगे आपके यहाँ पर संसदीय प्रणाली। अब साथियों संसदीय प्रणाली और आपकी अध्यक्षीय प्रणाली, इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे, लेकिन साथियों उससे पहले आपको क्या करना होगा, पीडीएफ डाउनलोड करनी होगी और पीडीएफ को अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर कर देना है, ताकि आपके लिए ये पीडीएफ आपके लिए और अपने दूसरे भाई बहनों के लिए भी रामबाण साबित हो सके। तो सबसे पहले अध्यक्षीय प्रणाली के अंतर्गत हम देखते हैं साथियों, जहां पर क्या होता है, शक्तियां है उनका विभाजन किया जाता है, सेपरेशन ऑफ पावर्स, यानी साथियों शक्तियों के विभाजन पर आधारित होती है। जैसा कि साथियों विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, इस प्रणाली में नाम मात्र का प्रधान और वास्तविक प्रधान राष्ट्रपति होता है। ऐसी शासन प्रणाली में स्थिरता बनी रहती है अध्यक्षीय प्रणाली में, जो कि यूएसए में है। अब संसदीय प्रणाली कहाँ पर है, तो संसदीय प्रणाली में साथियों क्या होता है, ये प्रणाली शक्तियों के संलयन पर आधारित है और विधायिका का कार्यपालिका पर पूरी तरह से नियंत्रण होता है। यानी साथियों कार्यपालिका विधायिका का भाग होती है।
और उसके साथ ही दोस्तों इसमें न्यायपालिका स्वतंत्र रूप से कार्य करती है, जैसा कि भारत में न्यायपालिका अपनी स्वतंत्र है, उसी प्रकार साथियों ये संसदीय प्रणाली का स्वरूप है। अब साथियों उसके बाद में हम कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे जो कि आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले साथियों इस पीडीएफ को आप अपने पास में रखना और इसको जितना हो सके उतना बार बार रिवीजन करते रहना। रिवीजन करने से आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएगी। लोकतंत्र शासन प्रणाली में साथियों अध्यक्षीय प्रणाली मैंने आपको बताया था कि ये प्रणाली यूएसए यानी अमेरिका में देखने को मिलती है, जबकि संसदीय प्रणाली है वो भारत में भी देखने को मिलेगी और ये प्रणाली ब्रिटेन में देखने को मिलती है। और ब्रिटेन ने ये प्रणाली कहाँ कर दी, भारत को दे दी, यानी भारत ने भी प्रणाली यहीं से ली है। भारत में नाम मात्र का प्रमुख होता है राष्ट्रपति, जबकि अमेरिका में नाम मात्र का नहीं होता है, उसके पास में बहुत कुछ होता है, बहुत शक्तियां होती है। वास्तविक प्रमुख मंत्रिपरिषद और उसका प्रधान होता है, जो कि प्रधान कौन होता है साथियों, प्रधानमंत्री होता है। इसकी प्रमुख विशेषताएं एवं उत्तरदायित्व इसके बाद में, यानी साथियों जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है, बल्कि सत्ता की से बाहर हो जाती है। ये साथियों इससे संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अब साथियों लोकतंत्र में शक्तियों का विभाजन किस आधार पर होता है? एकात्मक और संघात्मक। शक्तियों के विभाजन के लिए दो प्रणाली होती है, ये एकात्मक व्यवस्था है और संघात्मक व्यवस्था, ये दो प्रणालियां होती है। किसके लिए साथियों? शक्तियों के विभाजन के लिए। अब साथियों शक्तियों के विभाजन में सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पर शक्तियों का विभाजन, जिसमें एकात्मक व्यवस्था देखेंगे ब्रिटेन में और संघात्मक व्यवस्था हम यहाँ पर देखेंगे। यानी साथियों एकात्मक व्यवस्था और संघात्मक व्यवस्था, इन दोनों को पढ़ना है हमें, सिर्फ दो को। जो शक्तियों के विभाजन के लिए दो प्रणाली है, कौन सी? एकात्मक और संघात्मक। अब एकात्मक आपके इस साइड में आ गया, जिसमें एकात्मक व्यवस्था में ब्रिटेन को पढ़ेंगे और संघात्मक में यूएसए को पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम जानकारी लेते हैं एकात्मक व्यवस्था के बारे में। सभी शक्तियां केंद्र के पास होती है। यहाँ पर क्या होता है, एकात्मक व्यवस्था में सभी शक्तियां जितनी भी होती है वो सब की सब किसके पास होती है? केंद्र के पास होती है। केंद्र राज्य के एजेंट के रूप में काम करता है और उतना काम करता है जितना उसे निर्देश दिया जाता है। केंद्र के पास शक्तियां होती है और वह नए राज्यों को बनाना या समाप्त कर सकता है। ये सारी जानकारी होती है। राज्यपाल का पद होता है, ऑल इंडिया सर्विस का पद होता है केंद्र के पास में। उसके बाद साथियों संसद राज्य सूची पर कानून बना सकती है कुछ परिस्थितियों में, लेकिन इसके लिए राज्यसभा से अनुमति लेनी होगी। संविधान में संशोधन हो सकता है, एकल नागरिकता का प्रावधान होता है जहां पर एकात्मक व्यवस्था होती है, और आपातकाल में केंद्र ज़्यादा शक्तिशाली हो जाता है राज्यों से।
अब अमेरिका के बारे में देख लेते हैं, संघात्मक व्यवस्था के बारे में। तो साथियों आती है बात है दोहरी नागरिकता की, जो कि अमेरिका में है। तो यहाँ पर दोहरी नागरिकता का प्रावधान किया गया है। राज्य और जो राज्यों के साथ साथ केंद्र के बीच शक्तियों का विभाजन होता है, जैसा कि राज्य सूची और संघ सूची और समवर्ती सूची। लिखित और सर्वोच्च संविधान होता है, स्वतंत्र न्यायपालिका होती है, दोहरी सरकार होती है राज्य में और केंद्र में। भारत में एकात्मक और संघात्मक व्यवस्था के दोनों गुण पाए जाते हैं, यानी भारत में दोनों ही गुण पाए जाते हैं। एकात्मक व्यवस्था जो ब्रिटेन की है उसका भी कुछ निचोड़ ले लिया भारत ने और कुछ ले लिया यूएसए का, यानी संघात्मक व्यवस्था का कुछ कुछ ले करके उसमें से भी हमने क्या किया, हम का मतलब है हमारे जो संविधान बनाने वाले संविधान निर्माता जो थे उन्होंने वो चीज़ें ली जो कि हमारे देश के हित में हो, हमारी एकता और अखंडता को बनाए रखने में लाभकारी सिद्ध हो, और हमारी जो सभ्यता है, हमारा जो कल्चर है, यानी हमारा जो यहाँ का सिस्टम है उसके अनुरूप ढल सके, वही कानून हमारे संविधान में लिए गए। जैसे कि राज्यों और केंद्र के बीच शक्तियों का विभाजन साथियों किया गया और संवैधानिक विभाजन होता है, जिसमें साथियों राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची शामिल है। लिखित और सर्वोच्च संविधान होता है, स्वतंत्र न्यायपालिका होती है, दोहरी सरकार होती है, राज्य में अलग सरकार होती है, केंद्र में अलग होती है। और उसके बाद साथियों आप देखेंगे यहाँ पर केंद्र के पास शक्तियाँ होती है और नए राज्यों को बनाया जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है, राज्यपाल का पद भी होता है, ऑल इंडिया जो सर्विस होती है वो भी होती है, और संसद की जो राज्य सूची पर कानून बनाने की शक्ति होती है वो भी है कुछ परिस्थितियों में, लेकिन इसके लिए राज्यसभा से अनुमति लेनी होगी। उसके बाद साथियों संसद को क्या है, संविधान में संशोधन कर सकती है या संशोधन हो सकता है। एकल नागरिकता होती है यहाँ पर। आपातकाल में केंद्र सबसे ज़्यादा शक्तिशाली हो जाता है। इसलिए साथियों भारत एक अर्ध संघात्मक, यानी साथियों आप देखेंगे यहाँ पर क्वेजा फेडरल है। तो इसका मतलब क्या है, भारत के पास में संघात्मक और एकात्मक व्यवस्था का मिश्रण देखने को मिलेगा। सेंट्रल गवर्नमेंट स्ट्रक्चर, इसमें साथियों सबसे पहले हम देखेंगे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। यानी विधायिका से संबंधित संपूर्ण जानकारी लेंगे, कार्यपालिका और न्यायपालिका इनसे संबंधित हम कंप्लीट जानकारी लेने वाले हैं। केंद्र सरकार की संरचना, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका।
अब साथियों कार्यपालिका के अंतर्गत सबसे पहले केंद्र का जो स्तर होता है उसमें कौन-कौन शामिल है? आपका सबसे पहले राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद और महान्यायवादी, ये आ जाएंगे केंद्र के अधीन या फिर केंद्र के अंतर्गत पढ़ेंगे हम कार्यपालिका के स्तर में। और इनसे संबंधित जुड़े हुए जितने भी अनुच्छेद है वो भी मैं आपको आगे आने वाले समय में अलग-अलग पार्ट में पढ़ा दूंगा, अच्छे से समझा देंगे। राज्य का स्तर होता है उसमें यहाँ पर राष्ट्रपति है तो यहाँ पर राज्यपाल होगा, यहाँ पर प्रधानमंत्री है तो यहाँ पर मुख्यमंत्री है, और इधर मंत्री परिषद है, और यहाँ पर महाअधिवक्ता इनसे संबंधित है। और यहाँ पर कार्यपालिका के प्रकार, स्थायी कार्यपालिका में कौन आते हैं और अस्थायी कार्यपालिका में कौन आते हैं। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद अस्थायी में आती है या फिर स्थायी में आती है, कमेंट करके बताइए। और जो सिविल सर्वेंट जो होते हैं वो आपके किस में आते हैं, परमानेंट या फिर टेम्परेरी कार्यपालिका में, वो जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। विधायिका के तीन अंग होते हैं, तीन अंग तीन है, जबकि सदन दो ही है, लोकसभा और राज्यसभा संसद के अंग में राष्ट्रपति भी शामिल हो जाते हैं। तो राज्यसभा में साथियों आप देखेंगे राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है, ये एक स्थायी सदन है। राज्यसभा में अलग-अलग राज्यों के एमएलए लिए जाते हैं। इसका निर्वाचन प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से होता है। अब प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष निर्वाचन किस प्रकार से होता है वो भी जानकारी मैं आपको दूंगा। उसके बाद में साथियों ये लोगों का प्रतिनिधित्व करती है, कौन? लोकसभा। उसके बाद में ये अस्थायी सदन होता है क्योंकि लोकसभा का कभी भी विघटन हो सकता है, भंग हो सकती है लोकसभा, लेकिन राज्यसभा कभी भंग नहीं हो सकती। इसलिए साथियों ये अस्थायी है लोकसभा, राज्यसभा स्थायी है। ये एक स्थायी सदन है, ये अस्थायी सदन है। लोकसभा का गठन एवं विघटन राष्ट्रपति करता है। इसके सदस्य प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली से चुनाए जाते हैं या फिर चुनाव होता है जिसमें एमपी वगैरह शामिल होते हैं। राष्ट्रपति देखते हैं साथियों, इसका निर्वाचन भी अप्रत्यक्ष रूप से होता है। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में आरएस यानी लोकसभा और आपका आरएस राज्यसभा और इनसे संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। यानी लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यों के जो एमएलए होते हैं उनको भी यहाँ पर शामिल किया जाता है। अगर राष्ट्रपति को हटाना हो तो क्या होगा साथियों, निर्वाचित और मनोनीत सदस्य दोनों ही इसमें शामिल होंगे और जो आपके मनोनीत सदस्य वो भाग नहीं लेंगे किसमें, चुनाव के समय। कार्यपालिका के दो भाग होते हैं या फिर दो भागों में हम बांट सकते हैं, अस्थायी कार्यपालिका और अस्थायी कार्यपालिका।
स्थायी कार्यपालिका में नौकरशाही आती है, जिसमें साथ आपके आईएएस, आईपीएस, सचिव इत्यादि। और कार्यपालिका में जो अस्थायी कार्यपालिका जिसमें मंत्रिपरिषद इसमें शामिल किया जाता है और मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। अस्थायी कार्यपालिका, स्थायी कार्यपालिका में नौकरशाही या सिविल सेवक आते हैं, जबकि अस्थायी कार्यपालिका में राजनीतिक कार्यपालिका जो कि राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री सहित मंत्रिपरिषद संपूर्ण इसी में आ जाता है। अस्थायी कार्यपालिका जिसमें साथियों पीएम आता है सबसे ऊपर और कैबिनेट मिनिस्टर आते हैं, स्टेट मिनिस्टर जिसमें स्वतंत्र प्रभार इनके पास होता है, और डिप्टी मिनिस्टर ये भी इसी में शामिल होते हैं। उप मंत्री जब बनाए जाते हैं जब गठबंधन की सरकार हो या फिर छोटे मोटे पार्टियों के जो खुश करने के लिए जो अपनी पार्टी सरकार बनाने के लिए क्या करती है, कुछ पार्टियों को शामिल कर लेती है, तो उसे खुश करने के लिए उन्हीं के जो मंत्री बनकर आते हैं उनको स्वतंत्र उप मंत्री बना दिए जाते हैं या फिर स्वतंत्र प्रभार उनको दे दिया जाता है। इस प्रकार से क्या है, उनको खुश कर दिया जाता है ताकि उनके दिल में भी इस प्रकार की बात न आए कि हमारे साथ में भेदभाव हुआ है। उसके बाद साथियों कार्यपालिका के स्तर देखेंगे हम, जिसमें सबसे पहले केंद्र का स्तर और राज्य का स्तर। राज्य के स्तर में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे राज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद और महाधिवक्ता। और उसके बाद केंद्र वाले में देख लेंगे अपन राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद और महान्यायवादी। और कार्यपालिका के प्रकार मैंने आपको सबसे पहले बता ही दिए हैं। स्थायी कार्यपालिका में कौन शामिल होते हैं, अस्थायी कार्यपालिका में कौन शामिल होते हैं, राष्ट्रपति अस्थायी कार्यपालिका का अंतर्गत आते हैं या फिर अस्थायी कार्यपालिका के अंतर्गत। उसके बाद में साथियों हम कार्यपालिका में देखेंगे संघ और राष्ट्रपति से संबंधित जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद, जिसमें बावन, तिरपन, चौपन, साठ, इकसठ और आपका एक सौ तेईस और एक सौ तैंतालीस और उपराष्ट्रपति से संबंधित तिरसठ, चौसठ और छियासठ देखेंगे। प्रधानमंत्री से संबंधित पिचहत्तर और अठहत्तर पर नजर डालेंगे और मंत्रिपरिषद चौहत्तर से संबंधित जानकारी लेंगे, महान्यायवादी सेवेंटी सिक्स इसके बारे में भी जानकारी लेंगे। ये तो बात आई संघ की और ये कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद है। बाकी आपको दूसरे जो जितने भी अनुच्छेद वगैरह है इन सब से संबंधित आपको क्या है पीडीएफ मिल जाएगी और आने वाले समय में आपको अच्छे से पूरी ये जो श्रृंखला कंप्लीट होते होते सभी अनुच्छेद वगैरह कंप्लीट हो जाएंगे, भाग वगैरह। राज्य में राज्यपाल को देखेंगे साथियों एक सौ तिरपन, एक सौ चौपन, एक सौ पचपन और दो सौ तेरह। मुख्यमंत्री के अंतर्गत साथियों एक सौ चौसठ और एक सौ सड़सठ देखेंगे, मंत्रिपरिषद के अंतर्गत एक सौ तिरसठ देखेंगे और महाधिवक्ता एक सौ पैंसठ। इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। विधायिका, विधायिका के बारे में साथियों हम सबसे पहले संघ, जिसमें संसद और राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, इससे संबंधित संपूर्ण जानकारी लेंगे और इनसे संबंधित जानने के लिए कुछ महत्वपूर्ण ट्रिक वगैरह का भी हम इस्तेमाल करेंगे आने वाले समय में। विधानमंडल में साथियों आपका राज्यपाल, विधानमंडल और विधान परिषद, इसके बारे में जानकारी लेंगे। न्यायपालिका के बारे में साथियों सबसे पहले ऊपरी ऊपर कौन सा होता है आपका सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट। उसके बाद में हाई कोर्ट आता है साथियों, उच्च न्यायालय, और सब ऑर्डिनेट जो कोर्ट होता है वो अधीनस्थ न्यायालय के अंतर्गत आता है। सर्वोच्च न्यायालय में साथियों सबसे पहले कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद देखेंगे उच्च न्यायालय के अंतर्गत और अधीनस्थ न्यायालय, इनके अंतर्गत जितने भी महत्वपूर्ण अनुच्छेद होते हैं उनके बारे में हम जानकारी लेंगे। अब साथियों इतनी तो जानकारी मैंने आपको दी है, सिर्फ एक जो इंट्रो होता है वो इंट्रो के तहत कि हम आने वाले समय में पॉलिटी के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ेंगे। यानी साथियों राज्य सरकार की संरचना, स्टेट गवर्नमेंट, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ये आगे आपको बहुत ही डिटेल के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से मिल जाएगा। और इंट्रो तो अब इतना मेरे ख्याल से बहुत है आपके लिए, इतना बता दिया कि हम पॉलिटी के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ कवर करने वाले हैं। अब साथियों आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी है तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, और वीडियो अगर मेरा पसंद आया है तो आप सब्सक्राइब करके इस चैनल को अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर कर दीजिए। अधिक जानकारी के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। अगर कोई डाउट हो पीडीएफ डाउनलोड करने से संबंधित या फिर किसी भी प्रकार की जानकारी, बाकी हालचाल पूछने के लिए आप व्हाट्सएप मत करना, क्योंकि इतना समय हमारे पास में भी नहीं है और मैं उम्मीद करता हूं कि आपके पास में भी इतना फालतू समय तो नहीं होगा कि आप व्हाट्सएप में हर तरह का उल्टा पुल्टा मैसेज करके किसी को परेशान करें। ऐसा मैं उम्मीद करता हूं आप नहीं करेंगे और आप एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते आप अपनी सभ्यता का परिचय देंगे और अच्छे से पढ़िए। और मैं आशा करता हूं साथियों आपके लिए ये जो पॉलिटी की श्रृंखला हमने प्रारंभ की है ये आपके लिए रामबाण साबित होगी। अगर आपको और पीडीएफ चाहिए किसी भी पुस्तक की या फिर किसी भी प्रकार का स्टडी मटेरियल, वैसे तो साथियों आप देखेंगे यहाँ पर तो ये सारी पुस्तकें, चाहे वो आधुनिक विश्व का इतिहास 1500 से 2000 तक का हो या फिर साथियों ये जितनी भी पुस्तक आप यहाँ पर देख पा रहे हो, इनमें से किसी भी पुस्तक का अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमें संपर्क कीजिए हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करके, इनमें से प्रत्येक पुस्तक का आपको पीडीएफ मिल जाएगा। लेकिन मेरे ख्याल से आपको इनका पीडीएफ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिस तरीके से मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये पॉलिटी पूरा कंप्लीट होने के बाद आपको पॉलिटी की कोई पुस्तक पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी। अब पॉलिटी की मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ साथियों, यहाँ पर महेश कुमार वर्णवाल, भारतीय संविधान राज व्यवस्था एनसीईआरटी सार महेश कुमार वर्णवाल। और अगर आप इस साइड में देखेंगे तो यहाँ पर आपको भारतीय राज व्यवस्था एम लक्ष्मीकांत पांचवा चरण भी मिलेगा और छठा एडिशन भी भारतीय राज व्यवस्था एम लक्ष्मीकांत का मिल जाएगा। और सिविल सेवा की अगर तैयारी कर रहे हो आप तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा हमारे पास में, जो कि आपको है दुर्गादास बसु की भारत का संविधान एक परिचय, यानी इंडियन पॉलिटी से संबंधित कंप्लीट पैकेज जो आपको मिल रहा है वो अपने आप में पूर्ण है। आप पूरा भरोसा रखना, क्योंकि ये जितनी भी पुस्तक यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ इन सब का निचोड़ या सब का सार आपको इसी वीडियो श्रृंखला में मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ साथियों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर करना। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में एक नए जोश, नई उम्मीद और नई आशा की किरण के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।